हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जो कि placenta की ग्रेडिंग के ऊपर थी, तो अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसको चेकआउट ज़रूर करिएगा। हाल ही फिलहाल की वीडियो है तो ज़रूर देखिएगा, आपको पता चल जाएगी कि ये ग्रेडिंग कैसे डिसाइड होती है। और इसके ऊपर भी जैसे पहले भी मैंने placenta के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बनाए थे, तो शुरू से लेके लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि एक वीडियो में सब कुछ कवर पर कर पाना बहुत मुश्किल है, तो शुरू से देखिएगा तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो अब बात करेंगे कि लोगों ने देखिए, बहुत सारे लोगों ने देखा, पसंद भी किया, और लेकिन उनके मन में कुछ डाउट्स आए हैं, तो उस डाउट्स को मैंने सोचा कि क्लियर कर दूं। तो उनके मन में एक कंटिन्यूस एक डाउट आ रहा है कि मान लीजिए कि अगर placenta की जो ग्रेडिंग है वो अगर ज़्यादा हो जाए जेस्टेशन एज से, मतलब जैसे कि अगर अर्ली प्रेगनेंसी है तो ऑब्वियस सी बात है कि ज़ीरो या वन हो, लेकिन मान लीजिए कि अगर उसकी grade ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा। तो देखिए, ये जो चीज़ें हैं सिंपल लैंग्वेज में आपको बता दूं, ऐसा नहीं होता है, ये बहुत ही रेयर केस में होता है। अगर किसी के साथ ऐसा हो भी जाता है तो सारे इंसान कंटिन्यूअसली अपनी डॉक्टर की निगरानी में रखते रहते हैं और सब कुछ उनके रिपोर्ट्स वगैरह सब कुछ वो चेकअप होती रहती है, तो वो डॉक्टर्स को अच्छे से समझ में आता है कि उनको कब किस तरह की क्या ट्रीटमेंट देनी है, कब क्या करना है। तो ऐसा तो रेयर केस में होता है, बहुत ही इक्का दुक्का केसेस में ऐसे अगर हो जाता है तो हो जाता है, लेकिन अगर मान लीजिए कि ऐसा होता है तो क्या होता है। तो सबसे पहली बात, जैसे मान लीजिए कि जिस तरह से बेबी बड़ा होता है उस तरह से mature होता है उसका placenta भी, लेकिन अगर ज़्यादा अगर mature हो गया तो ऑब्वियस सी बात है कि उतना न्यूट्रिएंट या उतना ब्लड सप्लाई वो जो ओल्ड हुआ है जो placenta, वो उतना ब्लड सप्लाई बच्चे को नहीं देगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि इस केसेस में प्री टर्म डिलीवरी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और ऑब्वियस सी बात है कि अगर प्री टर्म होगी तो बेबी बर्थ जो होता है, जो उसके बर्थ के समय जो बेबी का वेट होता है वो भी कम होता है। तो अब रही बात ऐसा, देखिए अभी आपको सोचना क्या है, आपको इस तरह की निगेटिव बातों को नहीं सोचना है। आप बस अपनी प्रेगनेंसी के ऊपर कंसल्ट करिए, अपनी प्रेगनेंसी के ऊपर ध्यान लगाइए। और रही बात ये रेयर केसेस की, तो रेयर केसेस की बाद में देखेंगे, लेकिन ऐसा अगर हो भी जाता है तो किसी तरह की ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। और रही बात प्रीटर्म अगर डिलीवरी हो जाती है तो उसमें भी घबराना नहीं है। अगर इंडिया की मैं बात बता रही हूँ आपको, इंडिया में अगर 30 टू 32 वीक्स की अगर प्रेगनेंसी है, अगर बेबी उस समय तक भी अगर जन्म ले लेता है तो भी उसे सर्वाइव किया जा सकता है। जी हाँ, आपने सही सुना, अगर प्रेगनेंसी 30 टू 32 वीक्स तक भी है तो उसे सर्वाइव किया जा सकता है, लेकिन उससे अर्ली प्रेगनेंसी अगर है तो सर्वाइव नहीं किया जा सकता है। लेकिन कोशिश यही करते रहना चाहिए, मे बी आपकी ट्विन प्रेगनेंसी हो, मल्टीपल हो, कुछ भी हो, आपको सर्वाइव, आपको कोशिश यही करना है कि आपको अपनी प्रेगनेंसी को फुल टर्म लेके जाना है। तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होगा, नहीं रखना होगा, वो डॉक्टर आपको अच्छे से समझा देंगी। मान लीजिए कि आपकी हाई रिस्क प्रेगनेंसी है जिसमें प्री टर्म होने की चांसेस बनते हैं, या बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं, बहुत सारे ऐसी प्रेगनेंसीज होती हैं जिसमें अर्ली बर्थ होने के चांसेस बनते हैं। तो उस केस में डॉक्टर आपको स्पेशल प्रिकॉशंस बोलती हैं कि आपको क्या चीज़ का ध्यान रखना है, क्या चीज़ का नहीं, क्योंकि आपको बेबी को फुल टर्म तक कैरी करना है। तो एटलीस्ट आप 37 38 वीक तक भी प्रेगनेंसी को लेके जाइए, जिससे कि बेबी का जो वेट है वो गेन हो सके। क्योंकि अंतिम का जो तीन महीना होता है यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर, उसमें बेबी का वेट बढ़ रहा होता है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका जो बेबी का बर्थ जो वेट है वो मेंटेन्ड हो सके। तो होप आप ये सारी बातें समझ पा रहे हैं, लेकिन इतने एक्सट्रीम केसेस में आप मत सोचिए, पॉजिटिव रहिए। जितना ज़्यादा आपकी सोच पॉजिटिव होगी, जितना ज़्यादा आप स्ट्रेस से दूर रहिएगा, उतना आपके लिए अच्छा होगा, आपके बेबी के लिए भी अच्छा होगा। तो होप आपकी जानकारी, आपको सारी जानकारी मिली होगी, सब कुछ डाउट क्लियर हो गया। थोड़ा देखिए स्लिप ऑफ टंग हो रहा है, रात के बहुत ज़्यादा बज गए हैं, मैं नहीं कह सकती हूँ, दिन में बच्चे मुझे तंग करते हैं, रात में वीडियो बनाती हूँ, तो अगर थोड़ा सा वर्ड्स इधर उधर भी हो रहे हैं तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। लेकिन हाँ, वीडियो की जो मेन जिस्ट है, मेन कंटेंट है, उसे समझने की कोशिश करिए। जो मैं बात बोल रही हूँ वो पूरे होशो हवास में बोल रही हूँ, नींद में नहीं हूँ। तो सो प्लीज़ अब मेरे जो, जो वीडियोस हैं आप देखिए, आपको डेफिनेटली अच्छे लगेंगे। और एक और प्लेलिस्ट मैंने बनाई है जो कि माई फर्स्ट प्रेगनेंसी सहर्ष के नाम पे है, तो उसमें मैं अपनी लाइफ एक्सपीरियंसेस बता रही हूँ, जो कि मेरी पहली प्रेगनेंसी थी वो मेरे साथ अच्छा नहीं हुआ, मेरा बेबी सर्वाइव नहीं कर पाया। तो जो भी मेरे कड़वे अनुभव हैं मैं आपको शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, देखिए भी पूरा शुरू से लेके अंतिम तक ये है, क्योंकि कब कौन सी बात मैं बोल दूँगी मुझे खुद नहीं पता चलती है। तो प्लीज़ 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 आप उसे ज़रूर देखिए। उसके तीन चार पार्ट बन गए हैं और ये चौथे पार्ट की मैं तैयारी कर रही हूँ। बस उसको, उस वीडियो को बना के फिर मैं उसके बाद आराम करने जाऊँगी, तो वो कंप्लीट कर लूँगी। उसके बाद आपको ज़रूर वो कल वो वीडियो मिल जाएगी। मेरी जो सहर्ष वाली जो प्रेगनेंसी की जो मेरी थी वो वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो आप कंप्लीट मेरी जानकारी से समझिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अननोइंगली हो जाती हैं। सिचुएशन क्या होती है, भगवान की क्या मर्ज़ी होती है, हम लोग नहीं जानते हैं। लेकिन जितना कोशिश करना चाहिए अपने बच्चे के सुरक्षा के लिए आप लोग उतना हद तक करिएगा। तो मेरे वीडियोस देखिए, फॉलो करिए, मुझे बहुत खुशी मिलेगी। शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, जिसको भी मेरे वीडियोज़ की ज़रूरत है उसको शेयर करिए प्लीज़, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी। तो thank you so much for watching Twins My World.